मनिपूर एक साल से जल रहा है महिलाव और वहां के लोकों को तंग और थबा करके घर बरबाद किये जा रहे एक दिन तो जाकर आप आए मनिपूर को जाकर आए 14 देशों को गए एलेक्शन में तो सेकडो भाषन किये लेकिन मनिपूर में आपने क्यों नहीं गया आप क्यों नहीं पहुंचे इतना बोलने वाले व्यक्ति गरिबों के बारे में महिलाओं के बारे में हमदर्दी है दिखाने वाले मैं पुस्ताओं साब मनिपूर एक साल से जल रहा है किस तरह महिलाओं और वहाँ के लोगों को तंग और थभा करके घर बरबाद किये जा रहे हैं एक दिन तो जाकर आप आए मनीपूर को जाकर आए अब तो चवुदा विदेशों में फिरे 14 देशों को गए एलेक्षन में तो सेकडो भाशन किये लेकिन मनीपूर में आपने क्यों नहीं गया आप क्यों नहीं पहुंचे और सबका साथ सबका विकास आपने सिर्फ कुछ लोकों का साथ दिया और कुछ का विकास किया गरीबों का सब सत्यानास किया इस सभी नारों का क्या हकीकत है ये देश अच्छी तरह जान रहा है और सर सभापती जी 224 का चुनाव आम जंता के शद्दों में अंकार तोड़ने वाला चुनाव था अंकार तोड़ने वाला चुनाव था पिछली सरकार के 17 मंतरी चुनाव हार गए है किसानों को जीब से रोंदने वाले मंतरी को हम हटाने की मांग कर रहे थे जनता नहीं उसे रोंद दिया और खत्रम हो और एक शाहर ने कहा है कभी घमंड मत करना कभी घमंड मत करना तकदीर बदलती रहती है तकदीर बदलती रहती है सीशा वही रहता है बस तस्वीर बदलती रहती है तो ये घमंड और ये ऐसा ही भाशन करते थे ये घमंडी इंडी घमंडी गटवन्दन हमको घमंडी बोलते थे अरे घमंड तो तुट गया आपका और आज आज आपको वो नारा नहीं लगाना पड़ेगा 400 पार का अब तो 200 पार में है झाल झाल